ये हमारे Hotel से राइट मार के हमने छतरी के बगल से एक बढ़िया हेरिटेज रूट लेके Orchha बाईपास रोड से निकल के आए हैं। हमारा पहला स्टॉप सुंदर महल, ये सुंदर महल आ गया है और ये हमारी कार पार्कड है। ये ऊपर सुंदर महल है और वो राइट साइड पे laxmi temple है। Next destination Lakshmi temple. पहले सुंदर महल की ये ट्रैक खूबसूरत रास्ता है, इसको चल के ऊपर देखते हैं। अच्छी खासी चढ़ाई थी सुंदर महल की। ये प्रॉपर्टी काफ़ी अनमेंटेन्ड है क्योंकि उतना ज़्यादा डिमांड में नहीं है ये आइटम, पर यहाँ का व्यू जो है laxmi mandir का, ये रॉक के पीछे मैं आपको दिखाता हूँ, बहुत ज़बरदस्त। और Orchha टाउन का व्यू भी बहुत अच्छा। ये देखिए खूबसूरत laxmi mandir. ये लक्ष्मी जी का मंदिर है लेकिन अबेंडेंड है क्योंकि यहाँ पे कोई आइडल नहीं रखा हुआ है अभी। इसकी बाकी की स्टोरी मैं वहाँ जाके सुनाता हूँ। अभी हम देख रहे हैं सुंदर महल और इसको थोड़ा नज़दीक से देख लेते हैं। यहाँ पे कुछ दरगाह जैसी भी बना रखी है। भाई साहब यहाँ पे कुछ स्ट्रेट करेंगे, अंदर की तरफ इन्होंने आवाज़ दिया है हमको।
क्या है कि धड़ इनका अलग है, सर अलग है।
धड़ अलग है, सर अलग है।
हाँ, धड़ ये है और सर वो है सामने झूला लगा।
धड़ यहाँ पे है, सर वो सामने है जो झूला लगा हुआ है वो एरिया, और धड़ भैया जैसा बता रहे हैं वो यहाँ पे है आपके सामने। ये इनकी मान्यता है यहाँ की प्राचीन, जैसे हम लोगों की है वैसे इनकी भी है।
ये हरे भरे जन्नतों की दरगाह है।
ये सामने वाली ये हरे भरे जन्नातों की दरगाह है भाई साहब, जादूगरों की दरगाह समझिए।
हाँ, जो आप जादूगर देखते हो
थोड़ा हिम्मत से काम लेना होगा आपको सुंदर महल आने के लिए।
ये इन्हीं के द्वारा।
सुंदर महल का डिटेल हमने ये निकाला है कि यहाँ पे अब एक दरगाह बन चुकी है जो कि पूजी भी जाती है इन लोगों के द्वारा, और जिसका उन्होंने बताया सर और धड़ अलग अलग है। लेकिन अब सुंदर महल जैसा वहाँ पे आप फील कुछ नहीं पाओगे। और एक दरगाह है एग्जैक्टली, और ऊपर से व्यूज़ अच्छे थे, वो वर्थ it है। और ये सिगरेट के काफ़ी शौकीन है जो भी भाई साहब अंदर मिले थे हमको <laughs> तो सिगरेट विगरेट मार के ये बस एंजॉय कर रहे हैं अपना जीवन। अच्छा, फिलहाल हम लोग वहाँ से नीचे उतर रहे हैं। अभी ये वॉकवे लगा हुआ है और ये लेफ्ट ऐसे जाएंगे, ये सामने laxmi mandir का वॉकवे है। ये हम सुंदर महल से उधर वॉक करके आए हैं। बाकी ये मेन गेट से भी रास्ता है, मेन रोड से, सॉरी ये मेन रोड से आप वहाँ पे गाड़ी लगा के आ सकते हो या गाड़ी ऊपर तक भी ला सकते हो अगर आप एक थोड़ा कुशल ड्राइवर हैं। ये बाबा जी यहाँ पे बैठे हुए हैं आराम से, फैंसी बाबा जी हैं चश्मे वाले। अभी इनसे लौट के मिलते हैं हम लोग।
और हमारा अगला डेस्टिनेशन है laxmi mandir, जहां हम पहुंच चुके हैं। छोटा सा हाइक है क्योंकि कार हमारी यहाँ तक पहुँच रही है, कोई इशू नहीं है। और ये वीर सिंह देव द्वारा बनाया हुआ है सोलह सौ पाँच से सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में, और ये लक्ष्मी जी को डेडिकेटेड है। अब इस मंदिर के बारे में खास चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा पीछे से, क्योंकि आगे से शायद आपको थोड़ा कम दिख पाएगा। वहाँ पे मंदिर को आप ध्यान से देखिए, इसका एंट्रेंस गेट देखिए एक कॉर्नर जैसे पे है, क्योंकि ये मंदिर जो है वो आउल शेप में बनाया है, जो कि लक्ष्मी जी का वाहन है। अब ये कॉर्नर पे बना हुआ जो गेट एंट्रेंस है ये शुभ नहीं माना जाता। It's in a shape of kite और you can say rhombus, तो इसको शुभ नहीं मानते हैं। तो इसके अंदर कोई भी आइडल नहीं है, तो you can wear your shoes inside, no entry charges is there. और आप अपने शूज़ पहन के अंदर जा सकते हो। और यहाँ की जो मेन खासियत है यहाँ की ओल्ड पेंटिंग्स, उनको आप निहार सकते हो। और हमारे इंडिया में क्या क्या था वो आप देख सकते हो orchha जैसे हेरिटेज टाउन में। और पेंटिंग्स का थोड़ा नज़ारा हमें यहाँ से मिल रहा है, अगर आप देख रहे हैं ऊपर की तरफ एक अच्छा नज़ारा आप देख सकते हो। कोई एंट्री चार्जेस आपको नहीं पड़ेंगे यहाँ पे। Some guides are available in Orchha if you require them. और ये देखिए पेंटिंग्स स्टार्ट हो गई हैं। ये मेन गेट है, मेन गेट से एंट्री करेंगे, अंदर देखते हैं। ये main courtyard entry, paintings हर जगह पे, पेंटिंग्स यहाँ पे स्टार्ट हो गई हैं, आप देख सकते हो। ये सारी वॉल पेंटिंग्स, थोड़ा सा बूंदी का फील दे रहा है ये, दो लेवल में है। और मेन एरिया में आते हैं। वाह, ये देखिए आप इंडिया की कलाकृतियाँ। ये कृष्ण जी हमारे, ये शौकीन टाइप के हैं हमारे भगवान। ये देखिए, ये थोड़ी ख़राब हो गई हैं पेंटिंग्स। ये देखिए, ये खूबसूरत कॉरिडोर, बहुत सुंदर, और साइड में पिकॉक्स बने हुए हैं। ये कोर्टयार्ड हम चल के आए, बहुत बढ़िया। ये सामने कनक भवन का नज़ारा आप देख रहे हो, वो सामने रामचंद्र जी, सीता जी और लक्ष्मण जी, और वो हनुमान जी ऊपर।
यहाँ पे ये पूरा रामायण का दिया, सभी भगवान बैठे हुए हैं, जो सामने दिख रहा है।
ये ट्रायंगुलर से एंटर होके हम अंदर आए थे। अब ये स्क्वायर शेप में मंदिर आ रहा है, जो मेन एरिया इसका है, जो मेन
इसमें जो पेंटिंग बनी है यहाँ पे सोलह हजार एक सौ आठ गोपियों के साथ कृष्ण जी अलग अलग रूप में डांस करते हुए बता रहे हैं। देख लीजिए।
सोलह हज़ार एक सौ आठ गोपियों के साथ कृष्ण जी है इस कॉरिडोर में। इस पेंट के बारे इस पेंटिंग के बारे में मैं आपको कुछ खास बता दूं जो केवल यहीं पे आपको मिलेगा और दतिया के महल में मिलेगा। इसमें पहले ये वाइट बेस रखते हैं ये, उसके ऊपर रेड पेंट करते हैं, उस पेंट को खरोचते हैं शंख से। शेल्स जो हम लोग पाते हैं रिवर साइड पे या सीज में, उस शेल से खरोच के इसको बनाया गया है। ये आर्किटेक्चर आपको वॉल पेंटिंग का केवल यहीं पे मिलेगा। अदरवाइज वॉल के ऊपर पेंट करना is a common thing, जो आप ऊपर देख रहे हो it's a common thing, पर ये जो आप देख रहे हो ये केवल यहीं पे मिलेगा। बुंदेली आर्किटेक्चर है ये, बुंदेली आर्ट है ये। चलिए आगे देखते हैं। ये इस मंदिर के जनक राजा वीर सिंह, ये सामने आपके दतिया का किला है। ये एक not to be missed चीज़ है, हप्पू चिरैया बोलते हैं इसको। ये आपको हाथी जैसा लग रहा है पर ये हाथी नहीं है, पूरी चिड़िया है। और ये इसने एक दो तीन चार पाँच छः और सात हाथी एक साथ कैरी करे हुए हैं। इसको दतिया के राजा ने मार दिया था क्योंकि ये पूरा गांव का गांव खा जाया करती थी। और मोर हप्पू चिरैया के ऊपर बैठा हुआ है। ये जो आप हाथी का सिलेक्शन देख रहे हो ये वो नहीं है, ये हप्पू चिरैया है एग्जैक्टली। ये मिस ना करिए और इसको जरूर देखिए यहाँ पे ढूंढ के। ये चौथा कॉरिडोर, लास्ट कॉरिडोर, ये नाइन्टीज़ की पेंटिंग्स है इसमें, जिसमें मराठा और फॉरेनर्स मतलब ब्रिटिश आर्मी, ये दो चीज़ों की नक्काशी है मेन यहाँ पे, सॉरी नक्काशी नहीं पेंटिंग है यहाँ पे। और ये चौथा कॉरिडोर हमारा पूरा होता है। अब ऊपर के सेक्शन में लेके जाएंगे भैया हमको। ये मेन टेम्पल एरिया है, यहाँ पे कोई आइडल नहीं है, लेकिन लक्ष्मी जी की पूजा यहीं पे होती है। पेंटिंग्स बहुत अच्छी हैं। बिल्कुल चलते हैं छत पे। ये लक्ष्मी मंदिर के ऊपर वाले फ्लोर पे हैं हम। फोटोग्राफी सेशन चल रहा है टूरिस्ट का, और मैं यहाँ बिजी हूँ आपको लक्ष्मी मंदिर की खूबसूरती दिखाने में। ये साइड में आप देखिए पंखुड़ी टाइप की देख रहे होंगे ऊपर गुंबद में, ये कमल के पुष्प, उसका दिखाता हूँ मैं आपको, वो शायद आपको अच्छा दिखेगा। वो कमल के पुष्प के हिसाब से है क्योंकि लक्ष्मी जी का फेवरेट फ्लावर कमल ही है। और ये आउल शेप में बना है, जैसा मैंने आपको पहले बताया, आउल शेप का है। कोर्टयार्ड अच्छा है, ये बढ़िया वॉक करने में अच्छा लग रहा है, एकदम हेरिटेज वॉक जैसा लग रहा है। अब आप देखिए कमल के वो पंखुड़ी जैसे आपको दिखाई पड़ेंगे यहाँ पे। और वो उल्लू का मुंह सामने जहाँ एंट्रेंस जहाँ से हमने करा था वो वो एरिया है। और यहाँ पीछे खड़े हुए हैं, ये मेन लक्ष्मी का लक्ष्मी मंदिर का गर्भगृह है। और यहाँ नीचे पे चार कॉरिडोर है जो कि स्क्वायर सेक्शन में कट गए हैं। पर ये जो मंदिर है ये मैंने आपको पहले बताया जैसे काइट सेक्शन में बना हुआ है ट्रायंगुलर, ये वैसा ही है देखिए, क्योंकि वहां से स्टार्ट होके ये इधर कॉर्नर तक आया, फिर वो उधर कॉर्नर तक गया, और लास्ट में ऐसा ही एक कॉर्नर उधर है सामने की तरफ, ऐसा है। ये वॉक बाय हो गया है हमारा इस एरिया का। अब नीचे चलते हैं, लक्ष्मी मंदिर का ट्रिप यहाँ से कंक्लूड करते हैं। सूरज भगवान भी बढ़िया आ गए हैं एकदम टाइम पे।